हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रवि कुमार आपका Kpgyan1998 में हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि हमारा टॉपिक चल रहा है Number system या संख्या पद्धति, उसमें हमने कई पार्ट पढ़ चुके हैं। अब अगला पार्ट जो है हम पढ़ेंगे भाजकता का नियम क्या है, पार्ट नंबर थर्ड। आइए पढ़ते हैं भाजकता का नियम। भाजकता के नियम पहले हम पढ़ेंगे दो से भाजकता। देखिए दो से भाजकता के लिए क्या करना होगा, हमको दी गई संख्या का यदि इकाई का अंक, दी गई संख्या का इकाई अंक, इकाई का अंक जीरो हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, एट हो, मतलब इन पांचों में से कुछ भी यदि इकाई का अंक हो गया तो हमारी संख्या दो से भाज्य होगी। चाहे लास्ट में जीरो हो, लास्ट में दो हो, लास्ट में चार हो, लास्ट में छः हो और लास्ट में आठ हो, तो वह संख्या दो से विभाज्य होगी। ये हमारा दो से भाजकता का नियम है। आइए हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हमने कहा दो सौ सोलह, दो हज़ार छः, पंद्रह लाख बारह हज़ार पाँच सौ छ, पाँच सौ छत्तीस। अब देखिए और भी ले सकते हैं, तीन सौ ले सकते हैं, दो हज़ार आठ ले ले सकते हैं, बीस बावन ले सकते हैं। अब देखिए हमारे यहाँ इकाई का अंक छः है, यहाँ इकाई का अंक छः है, यहाँ भी इकाई का अंक छः है। यहाँ देखिए इकाई का अंक जीरो है, यहाँ इकाई का अंक आठ है, यहाँ इकाई का अंक दो है। देखिए हमारा जो कंडीशन कह रहा है, जो हमारा टर्म होता है जिसके तहत हमको चलना रहता है, जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो और आठ हो। अब हमको जो संख्याएं दी गई इसमें से या लास्ट में छः है, लास्ट में जीरो है, लास्ट में दो है और लास्ट में आठ है, मतलब हमको दी गई संख्याएं सभी दो से विभाज्य होंगी। ठीक है, अब देखिए इसको आप चाहे तो नोट कर लीजिए। हाँ बच्चों, हम देखते हैं तीन से भाजकता। तीन से भाजकता के लिए हमारा जो कंडीशन है, यदि दी गई संख्या के पद लिख सकते हैं या अंकों का योग करने पर योग तीन से भाज्य है तो वह संख्या तीन से भाज्य होगी। कहने का मतलब है यदि हमको जो संख्या दी गई है उस संख्या के एक एक अंक को हम जोड़ें और जो हमारा योग आएगा वह योग तीन से भाज्य होगा तो पूरी संख्या तीन से भाज्य होगी। जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं दो सौ सोलह, दो सौ सोलह लेते हैं। अब यहाँ से देखिए दो सौ सोलह को हम अलग अलग करके जोड़ेंगे एक एक पद को, टू प्लस का वन प्लस का सिक्स, तो यहाँ से देखिए हो जाएगा दो एक तीन और छः तीन हो जाएगा नौ। अब जो नौ है या तीन से विभाज्य है तो कहने का मतलब यहाँ हमारा जो रिमाइंडर आ जाएगा कितना आएगा, जीरो आ गया। तो ये पूरी संख्या जो होगी दो सौ सोलह वो तीन से विभाज्य होगी। हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं एक। अब बच्चों देखिए दूसरा एग्जाम्पल है पाँच सौ तेरह। हमको चेक करना है कि पाँच सौ तेरह तीन से भाज्य है या नहीं, तो हम इसको कैसे चेक करेंगे, लिखेंगे पाँच प्लस का वन प्लस का थ्री, तो हो जाएगा पाँच एक छः और छः तीन हो जाएगा नौ। यहाँ देखिए नौ आ गया, नौ को हम तीन से काटेंगे तो हमारे पास रिमाइंडर कितना आएगा, शेषफल जीरो। मतलब पाँच सौ तेरह भी तीन से पूर्ण रूप से विभाज्य है। बस इसी प्रकार से हम तीन से भाजकता का नियम चेक कर लेंगे, ठीक है। हाँ बच्चों हम चार से देखते हैं भाजकता का नियम क्या है। चार से भाजकता का नियम जो है, यदि लास्ट के या अंतिम के दो अंक चार से पूर्ण रूप से कट जाते हैं तो वह पूरी संख्या चार से विभाज्य होगी। तो हमारा जो चार से विभाजकता का नियम है, दी गई संख्या का अंतिम दो संख्याएं यदि चार से विभाज्य हैं तो वह संख्या चार से विभाज्य होगी। हमारे पास जो संख्या दी गई यह संख्या के लास्ट का दो अंक लेते हैं और उसमें हम चार से भाग करते हैं। चार से भाग करने पर वह पूर्ण रूप से कट जाती है तो वह संख्या पूर्ण रूप से चार से विभाज्य होगी। हाँ देखते हैं एग्जाम्पल बच्चों। देखिए हमारे पास एग्जाम्पल लिए हम पंद्रह हज़ार चार सौ छत्तीस। तो हमको कुछ नहीं करना बच्चों, क्या करना है, लास्ट दो अंक को उठा लेना है और इसमें चार से भाग करना है। अब हम छत्तीस में चार से भाग करेंगे तो चार से भाग करेंगे, चार नवाई छत्तीस हो जाएगा। देखिए छत्तीस चार से पूर्ण रूप से विभाज्य है, तो हमारी जो पूरी संख्या हो जाएगी ये चार से किससे होगी, चार से विभाज्य होगी। और हमारे पास एक दूसरा एग्जाम्पल है अट्ठारह सौ चौंसठ। अब यहाँ भी हम दो अंकों को लास्ट वाले उठा लेंगे और चौंसठ में हम चार से भाग करेंगे तो देखिए कट जाएगा, चार करने चार, चार करने चार, चार छः चौबीस, मतलब सोलह चौका चौंसठ होता है ना, तो चार से कट जाएगा। तो हमारा देखिए अट्ठारह सौ चौंसठ भी कितने से, चार से विभाज्य है। ठीक है बच्चों, आगे देख अगला पॉइंट है पाँच से भाजकता का नियम। पाँच से भाजकता के नियम जानते हैं बच्चों, या तो लास्ट में पाँच आए या तो जीरो, क्योंकि पाँच दूनी दस होता है, फिर पाँच पाँच तीन पंद्रह होता है, फिर पाँच चौक बीस होता है, फिर पंचम पच्चीस, मतलब पाँच और दो ही लास्ट में आता है। तो यहाँ यदि दी गई संख्या का इकाई का अंक जीरो या पाँच हो तो वह संख्या पूर्ण रूप से पाँच से भाज्य होगी। किससे भाज्य होगी? पाँच से। इकाई का अंक कितना बच्चों, जीरो हो और कितना हो, पाँच हो, तो हमारा जो पाँच से भाजकता का नियम है उस पर लागू होगा। जैसे हम एक सवाल लेते हैं, दो पाँच छः तीन जीरो। अब देखिए पच्चीस छः सौ तीस, अब यहाँ पे इकाई का अंक कितना है, जीरो, तो यह पूरी संख्या जो होगी पाँच से भाज्य होगी। हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, पचपन छः सौ पैंसठ। अब देखिए यहाँ भी लास्ट का अंक कितना है, पाँच है। यदि हम देखें पूरी संख्या में भाग करेंगे पाँच से तो यह संख्या भी पूरी रूप से कैसे पाँच से भाज्य होगी, क्योंकि इकाई का अंक कितना है, पाँच है। तो ये बच्चों भाजकता का नियम था। आइए हम देखते हैं अगला। बच्चों हमारा अगला है छह से भाजकता। अब देखिए छह से भाजकता के लिए हम जानते हैं छह किसका मल्टीपल होता है, टू गुणे थ्री, मतलब दो तिहाई छः होता है। तो यहाँ से हमारे दो कंडीशन निकलेंगे, दो से भी भाजकता का नियम फॉलो होना चाहिए और तीन से भी भाजकता का नियम फॉलो होना चाहिए, तो हमारी वह संख्या छः से भाज्य होगी। तो हमारा जो नियम इसका हो जाएगा, यदि दी गई संख्या दो और तीन से भाज्य है तो वह संख्या छः से भाज्य होगी। जैसे हम आपसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल है 120। अब 120 है तो यहाँ से देखिए बच्चों इकाई का अंक कितना है, जीरो है। जब जीरो इकाई का अंक होता है तो वह संख्या दो से भाज्य होती है। अब तीन से भाजकता चेक करना है तो इसको हम जोड़ लेंगे, वन प्लस का टू हो जाएगा थ्री, और थ्री तीन थ्री से कट जाता है, इसलिए तीन से भी क्या होगा, भाज्य होगा। अगला एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, पंद्रह चार नौ दो छः। हमारे पास देखिए बच्चों इतना बड़ा सा अंक दिया गया है, इसको चेक करना है कैसे कि भाजकता का नियम छः वाला फॉलो होता है या नहीं। तो हमारे पास देखिए बच्चों लास्ट का अंक कितना है, छः है। अब लास्ट का अंक छः है तो हम जानते हैं यदि इकाई का अंक जीरो टू फोर सिक्स और एट हो तो वह दो से भाज्य होगा। तो यह संख्या दो से क्या होगी, भाज्य हो गई। हमको तीन से भाजकता चेक करना है, तीन से भाजकता का नियम क्या है, अंकों को जोड़ दीजिए, वन प्लस का फाइव प्लस का फोर प्लस का नाइन प्लस का टू प्लस का सिक्स। अब यहाँ जोड़ेंगे, एक पाँच जोड़ेंगे छः हो जाएगा, छः चार होता है दस, दस में नौ जोड़ेंगे हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस में दो जोड़ेंगे हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस में छः जोड़ेंगे कितना हो जाएगा सत्ताईस। और बच्चों सत्ताईस जो होता है वो तीन से पूर्ण रूप से भाज्य होगा, तो पूरी संख्या किससे, छः से भाज्य होगी बच्चों। हाँ बच्चों देखते हैं अगला टॉपिक हमारा है सात से भाजकता का नियम। अगर भाजकता के नियम में सबसे कठिन कोई टॉपिक बनता है तो सात से भाजकता का नियम। तो आइए इसको भी देखते हैं, हम इसको एक नहीं दो नहीं तीन विधियों से देख लेंगे। तो देखिए पहला कंडीशन है या पहला जो हमारे पास नियम है, दी गई संख्या में इकाई का अंक दो गुना, इकाई का अंक हम कितना कर रहे हैं, दो गुना, इकाई का अंक दो गुना करके शेष बची संख्या में से घटाने पर प्राप्त संख्या यदि सात से भाज्य है तो वह संख्या सात से भाज्य होगी। मतलब हमारा जो अंक होगा यदि उसकी इकाई का अंक हम दो गुना करके और शेष बची संख्या में हम क्या कर दें, घटा दें, और घटाने के बाद जो संख्या हमको प्राप्त होती है यदि वह संख्या सात से कट जाती है तो वह संख्या सात से क्या होगी, विभाज्य होगी। तो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, तीन सौ तिरालीस। अब देखिए हम यही नियम क्या करेंगे, इसे फॉलो करते हैं। हमारे पास देखिए इकाई का अंक तीन है बच्चों, तीन को उठाएंगे, तीन का हम दो गुना करेंगे और हो जाएगा छः। शेष बची संख्या हमारे पास कितनी है, शेष बची संख्या पर देखिए यहाँ चौंतीस है, चौंतीस में से हम छः घटाएंगे तो बचेगा अट्ठाईस। और बच्चों अट्ठाईस सात से पूर्ण रूप से विभाज्य होगा और हम सात से जब अट्ठाईस में भाग करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो। इसका मतलब तीन सौ तिरालीस जो है ये पूर्ण रूप से सात से क्या है, भाज्य है। हमने एक विधि पढ़ लिया, अब दूसरी विधि पढ़ेंगे। देखिए यदि बच्चों हमको छः अंक दिए गए हों, छः अंक दिए हुए हों और वो सभी छः अंक कैसे हों, एक ही अंक से मिलके बने हों। यदि संख्या छः अंकों की है और सभी एक अंक से बने हैं तो वह संख्या सात से भाज्य होगी। जैसे कि बच्चों देखिए दो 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 तीन हो गया, दो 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 छः, मतलब यदि छः लगातार संख्या और कैसे एक ही अंक से बने हो, जैसे देखिए दो से बना है तो यह पूर्ण रूप से सात से भाज्य होगा। और ये देखिए तीन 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 तीन, ये भी क्या होगा, सात से भाज्य होगा। अभी आपको अगर डाउट हो रहा है तो आप कैसे करेंगे, आंसर के चेक करेंगे। तो देखिए क्या करेंगे, इसका दो गुना करेंगे, इसका दो गुना करेंगे और शेष संख्या में से घटाते जाएंगे और इसी प्रकार यहाँ तक लाएंगे और जो हमारा आंसर निकल के आएगा लास्ट वाली संख्या जो होगी सात से पूर्ण रूप से विभाज्य होगी। और भी देख सकते हैं जैसे छः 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 छः, मतलब सिक्स बार यदि लगातार एक ही अंक का गुणज हो तो क्या होंगी वह संख्याएं पूर्ण रूप से क्या होंगी, सात से विभाज्य होंगी। आइए हम देखते हैं तीसरा तरीका। हाँ बच्चों देखिए हमारे पास तीसरा तरीका जो भाजकता सात से है। अब इसमें क्या इकाई के अंक में हम कुछ संख्या से गुणा करेंगे तो दी गई संख्या के इकाई अंक में पाँच से गुणा करके शेष बची संख्या में जोड़ने पर प्राप्त संख्या सात से भाज्य है तो वह संख्या सात से भाज्य होगी। कहने का मतलब बच्चों है, यदि हमको जो दी गई है संख्या उसके इकाई के अंक में हम पाँच से भाग करें और शेष बची संख्या में उसको जोड़ते जाएं और यह प्रक्रिया तब तक कर जाते हैं जब तक लास्ट तक ना पहुंच जाएं। यदि वह संख्या सात से पूर्ण रूप से भाज्य होगी तो वह पूरी संख्या क्या होगी, सात से भाज्य होगी। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, हमारे पास एग्जाम्पल पैंतीस बयालीस। अब देखिए हमारे पास लास्ट अंक कितना है, दो है। अब दो में हम कितने से गुणा कर दें, पाँच से गुणा कर दें और तीन सौ चौवन में दस जोड़ दें तो हमको प्राप्त हो जाएगा तीन सौ चौंसठ। अब देखिए बच्चों इसका इकाई का अंक में कितने से पाँच से गुणा कर दें तो हो जाएगा छत्तीस और छत्तीस पाँच हो जाएगा बीस, जोड़ दें कितना हो जाएगा चौवन। हम जानते हैं बच्चों कि चौवन जो है वो सात से पूर्ण रूप से भाज्य होता है, इसलिए यह पूरी संख्या जो होगी कितने से भाज्य होगी, सात से भाज्य होगी। ये देखिए इकाई के अंक से इकाई के अंक में गुणा करने की प्रक्रिया है। हाँ बच्चों, हमारा अगला जो चौथा तरीका सात से भाजकता का नियम, जैसे हमने आपसे पहले ही कहा था कि सात से भाजकता का नियम कम कम से कम चार विधियाँ पढ़ेंगे, तो उसमें चौथी विधियाँ है, यदि दी गई संख्या छः अंकों की हो, छः अंकों की हो तो छः अंक होंगे तभी यह नियम लागू होगा। तो संख्या के तीन तीन समूह बनाकर बनाकर बड़ी संख्या में से छोटी संख्या छोटी संख्या घटाते हैं और प्राप्त संख्या प्राप्त संख्या सात से विभाज्य है तो पूरी संख्या सात से विभाज्य होगी। तो बच्चों क्या हो जाएगी, वो पूरी की पूरी संख्या क्या हो जाएगी, सात से विभाज्य। हमारे पास छः अंक होंगे, छः अंकों में से हम तीन के आगे का तीन के पीछे का पेयर बना लेंगे, उसमें से जो बड़ी संख्या होगी उसमें से हम छोटी वाली संख्या को घटा देंगे। घटाने के बाद जो संख्या प्राप्त होगी, यदि वह संख्या पूर्ण रूप से सात से भाज्य तो पूरी संख्या सात से भाज्य होगी। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है पचपन सत्ताईस जीरो सिक्स। अब देखिए हमारा ये कितने अंक का है, सिक्स अंक का है, तो हम तीन तीन का पेयर पेयर बनाएंगे। देखिए हो जाएगा पाँच सौ बावन एक हो जाएगा और एक हो जाएगा सात सौ छः। हमारे पास देखिए बड़ी संख्या सात सौ छः है, तो सात सौ छः में से हम पाँच सौ बावन जब घटाएंगे तो प्राप्त होगा चार। देखिए यहाँ हो जाएगा, उधार मांगे इस इसके पास जाएगा दस हो जाएगा, दस में से पाँच गया तो पाँच हो जाएगा एक सौ चौवन। और एक सौ चौवन सात से पूर्ण रूप से भाज्य है, तो इसलिए पूरी की पूरी संख्या क्या हो जाएगी, सात से भाज्य है। अगर आपको शक है तो क्या करेंगे, एक सौ चौवन में सात से भाग करेंगे, हो जाएगा सात दूनी चौदह, तो हो जाएगा फिर सात दूनी चौदह, और बाईस बार में पूर्ण रूप से या कट जाएगा। तो हमारे पास बच्चों भाजकता के सात से भाजकता के कई नियम थे, हमने आपको सब बताया। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। अब मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ और नए ट्रिक के साथ।